रैपर हनी सिंह पर पांचपावली थाने में दर्ज हुए मामले में अदालत ने शनिवार को थाने में उन्हें उपस्थित रहने के आदेश दिए थे। शनिवार की शाम हनी सिंह नागपुर पहुंचे। उनके दो वकीलों ने पांचपावली थाने पहुंचकर योयो के नागपुर पहुंचने की जानकारी दी, लेकिन साधन उपलब्ध नहीं होने के कारण सैंपल नहीं लिए गए।
सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि रविवार को पुलिस उनके वॉइस सैंपल लेगी। ज्ञात हो कि एक विवादित गाने में कई अभद्र टिप्पणी और गालियां होने के कारण हनी के खिलाफ पुलिस में शिकायत की गई थी। पुलिस द्वारा मामला दर्ज नहीं किया गया तो शिकायतकर्ता ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इस मामले में हनी को जमानत मिल चुकी है। गाने में सुनाई देने वाली आवाज हनी की ही है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए पुलिस ने वॉइस सैंपल देने को कहा था, लेकिन पिछले दिनों न्यायालय ने 4 से 11 फरवरी के बीच थाने में उपस्थित रहने के आदेश दिए थे। शुक्रवार को हुई सुनवाई में अदालत ने दोबारा राहत देने से इनकार किया और 12 फरवरी को थाने में उपस्थित रहने के आदेश दिए। शनिवार की शाम हनी नागपुर पहुंचे और वर्धा रोड की एक होटल में रुके। उनके वकील थाने पहुंचे और पुलिस को वॉइस सैंपल की प्रक्रिया पूरी करने को कहा, लेकिन पुलिस के पास वॉइस सैंपल लेने के संसाधन नहीं थे। जिन यंत्रों पर वॉइस सैंपल रिकॉर्ड करने हैं वो एंटी करप्शन ब्यूरो के पास उपलब्ध है। कार्यालयीन समय खत्म होने के कारण शनिवार की रात वॉइस सैंपल लेना संभव नहीं था, इसलिए पुलिस ने हनी के वकीलों को रविवार को सैंपल लेने की जानकारी दी। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news, nagpur.